जैसे हर एक चीज़ से आपका जो हर एक डर जो है वो ख़त्म हो जाएगा ट्रेडिंग से, ठीक है। तो ये आपके दिल में कन्फ्यूजन नहीं रहेगा कि एज ए ट्रेडिंग को हम करियर के रूप में एज ए चूज़ करें कि नहीं करें, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना आप चीज़ ये सबसे ज़्यादा आप कोई भी स्ट्रैटेजी सीखो ना सीखो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपने एज ए risk management सीख गए एक बार ट्रेडिंग में, आप कितना भी ख़राब ट्रेडर हो आप सर्वाइव कर जाओगे, आराम से प्रॉफिट लेके निकल जाओगे साल के अंत में। नमस्कार मेरी ट्रेडिंग फैमिली, तो कैसे हो आप सब और कैसी चल रही है आप सबकी ट्रेडिंग? मैं हूं आपका तो आशीष और आप देख रहे हैं BENGAL BULLS। तो ये हमारा वन सीआर trading challenge का आज है हमारा 36 वीक, लगभग 36 हफ्ता खत्म हो चुका है। और ये हमारा जो trading challenge है ये 200 वीक का है और इसमें जो हम करने जा रहे हैं 19 लाख टू 1 CR, ठीक है। देखने में थोड़ा सा इम्पॉसिबल लग रहा है, लेकिन धीरे धीरे जब टाइम बीतता जाएगा आपको समझ में आता जाएगा कि चीज़ें कैसे काम करता है एज ए मनी, ठीक है। तो मेरे साथ ये बनी रही है, मानता हूँ मैं ये ट्रेडिंग जर्नी बहुत लंबा है, मैं मानता हूँ, लेकिन इस जर्नी को अगर आप देख मतलब देखेंगे एज ए, इस जर्नी को आप जब ख़त्म करेंगे, मैं आपको यकीन से कहता हूँ आपको एज ए ट्रेडिंग को एक अलग करियर के रूप में अपने मतलब एक करियर के रूप में आप चूज़ कर पाएंगे। और जैसे मैंने किया है इस ट्रेडिंग पे, जो आपको मतलब बाहर जो हवा है, जो डर है ना, ये चीज़ आपके अंदर से ख़त्म हो जाएगा। जब तक ये ट्रेडिंग का जो सीरीज़ मतलब जर्नी है ये ख़त्म होगा तब तक आपको पता चल जाएगा हर एक चीज़ है कि कैसे जो है ट्रेडिंग का बिजनेस जो है, जो ये बिजनेस है कैसे सर्वाइव करवाया जाता है। हर एक चीज़ में अब धीरे धीरे जब टाइम आएगा, हर एक चीज़ का मतलब हर एक चीज़ का समय आएगा, मैं धीरे धीरे चीज़ों को रिवील करता जाऊंगा। हर एक चीज़ जैसे जैसे हर एक चीज़ से आपका जो हर एक डर जो है वो ख़त्म हो जाएगा ट्रेडिंग से, ठीक है। तो ये आपके दिल में कन्फ्यूजन नहीं रहेगा कि एज ए ट्रेडिंग को हम करियर के रूप में एज ए चूज़ करें कि नहीं करें, ठीक है। तो बने रहिए मेरे साथ और देखते हैं कि इस हफ्ते का जो क्या ट्रेड लिया था और जो है क्या इसके पीछे का साइकोलॉजी था, क्या risk management और क्या जो टेक्निकल एंगल्स था, सब कुछ आपके साथ डिटेल में शेयर करूंगा, तो बने रहिए हमारे साथ, ठीक है। तो अभी सबसे पहले हम शुरू करते हैं हमारा एनालिसिस से कि क्या हमने इस हफ्ते Market Analysis किया था और क्या क्या मेरे जो टेक्निकल पॉइंट्स था, ठीक है। तो as a system based trader हूँ तो कहीं ना कहीं मेरे टेक्निकल पॉइंट्स फिक्स रहते हैं और इस, इस, इसी वजह से जो है मेरा ट्रेडिंग जो स्टाइल है बहुत ही ज़्यादा ईजी है, ठीक है। कोई भी एज ए कर सकता है, बस साइकोलॉजी स्ट्रांग होना चाहिए, बाकी जो है टेक्निकली बहुत ईजी है ये चीज़। तो चलिए शुरू करते हैं एनालिसिस से कि क्या हमने टेक्निकल एनालिसिस किया था। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं कि हमने पहले क्या देखा था। सबसे पहले हमने देखा था मार्केट का ट्रेंड।
यहाँ पे अगर आप नोटिस करोगे मार्केट जो था एक शार्प मतलब एक अप ट्रेंड में, स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में कहूँगा, स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में ऊपर जा रहा था। यहाँ पे जस्ट आप देखेंगे एक अच्छा खासा ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट करके मार्केट ऊपर जा रहा था, ठीक है। एज हम बाकी अगर कोई आप as a trend following indicator लगा के भी देखना चाहते हो तो एज ए उसमें भी आपको पता चल जाएगा कि मार्केट एक अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड में चल रहा था, ठीक है, लेस वॉलेटिलिटी ठीक ठाक स्पीड में चल रहा था, ठीक है। तो जैसे ही मार्केट ऊपर जा रहा था, ये जो ट्रेड मैंने लिया था ये लिया था कुछ इस जगह पे, मतलब तीस, ओके, टू सितंबर को हमने ये ट्रेड लिया था, ठीक है, दो सितंबर के आसपास ये ट्रेड लिया था। और यहाँ पे और क्या टेक्निकल पॉइंट था, सबसे पहला पॉइंट जो था हमारा ट्रेंड, मार्केट का ट्रेंड क्या था, मार्केट का ट्रेंड था अप ट्रेंड हमारा, जिस टाइम फ्रेम पे हम यहाँ पे जो वन आवर के कैंडल पे हम ट्रेड कर रहे हैं। दूसरा टेक्निकल पॉइंट क्या था, दूसरा टेक्निकल पॉइंट था यहाँ पे अगर देखोगे, इस जगह को मैं थोड़ा सा जूम आउट कर देता हूँ, ये इस एरिया पे जो है एक ऑल टाइम हाई था, ठीक है, इस जगह पे ऑल टाइम हाई था। और यहाँ पे जो है मार्केट ने अगर देखोगे इस जगह पे ट्रेंड लाइन के ऊपर भी सपोर्ट लिया और यहाँ पे जो है जो रेजिस्टेंस एरिया यहाँ पे बना हुआ था ऑल टाइम हाई पे जो बना हुआ था उसके ऊपर भी सपोर्ट लिया, रिटेस्ट किया, फिर जो ऊपर की तरफ जाने लगा, ठीक है, यहाँ पे ऊपर की तरफ जाने लगा, ठीक है। आप बोलोगे इस जगह पे मैं ट्रेड क्यों नहीं किया, इस जगह पे ट्रेड था वो सक्सेस, यहाँ मेरा जो ट्रेड था पिछले का ट्रेड यहाँ यहीं पे खत्म हुआ था, ठीक है, इस एरिया के आसपास जो है खत्म हुआ था ये, ठीक है। तो जैसे इस एरिया के आसपास खत्म हुआ तो नेक्स्ट ट्रेड के लिए थोड़ा सा मुझे वेट कर वेट करना था कि क्या और ऊपर मार्केट जा सकता है, ठीक है। तो इसके लिए मैं थोड़ा सा वेट किया, यहाँ पे जो है मार्केट कंसोलिडेशन हुआ। इस जगह पे अगर ध्यान दोगे, मैं थोड़ा सा जूम इन कर देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो। इस जगह पे अगर देखोगे मार्केट ने जो इस यहाँ पे जो ये पुल बैक बनाया था, यहाँ पे ये जो पुल बैक बनाया था इसके ऊपर मार्केट ने आराम से यहाँ पे सस्टेन कर गया है, इस जगह पे सस्टेन किया और जैसे सस्टेन करके ऊपर की तरफ गया मार्केट नेक्स्ट डे, तो हमने यहाँ पे जो है आपका दूसरा ट्रेड को जो है एग्जीक्यूट कर दिया, ठीक है। तो कितना पॉइंट हो गया हमारे, सबसे पहले तो हमारा हाँ, हाँ सॉरी मोमेंटम भी एक हमसे मिस हो गया। यहाँ पे अगर देखोगे इस जगह से जो मार्केट में मोमेंटम यहाँ पे डाउनफॉल आ रहा था, इस जगह पे धीरे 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 मार्केट ने मोमेंटम डाउनफॉल में आया, उसके बाद जो है मार्केट ने मोमेंटम दोबारा पकड़ा, तो मोमेंटम भी हमारे साथ था, एज ए रेजिस्टेंस के ऊपर भी चल रहा था और ट्रेड भी मतलब ट्रेंड भी सही था, ठीक है। तो तीनों टेक्निकल पॉइंट्स हमने देखे, उसके बाद जो हमने यहाँ पे सिंपली ट्रेड को डिप्लॉय कर दिया इस जगह पे के आसपास, ठीक है। ये थोड़ा सा मैंने गलत लगा दिया यहाँ पे, ये ट्रेड जो मैंने मतलब ट्रेड जो हमने एग्जीक्यूट किया था वो यहाँ पे किया था या।
ठीक है, तो यह यहाँ पे हमने जैसे ट्रेड को डिप्लॉय किया और इस जगह पे ट्रेड को डिप्लॉय किया, लगभग इस एरिया के आसपास जो है हमने मार्केट में स्टॉप लॉस यहाँ पे था, लगभग इस जगह पे था, क्योंकि एज वन परसेंट के आसपास स्टॉप लॉस था, तो लगभग दो ढाई सौ पॉइंट के मूवमेंट पे जो है हमारा वन परसेंट हिट, हिट हो जाता है, लगभग ढाई सौ तीन सौ पॉइंट के आसपास। अकॉर्डिंग टू आईवी की वजह से कम ज़्यादा होते हैं। आईवी अगर कम हो तो स्टॉप लॉस छोटे, मतलब स्टॉप लॉस जो है छोटे मूवमेंट पे भी हिट होता है, और आईवी अगर ज़्यादा हो तो स्टॉप लॉस चार सौ पाँच सौ तक भी जाता है। ठीक है, तो ये अकॉर्डिंग टू आईवी के हिसाब से होता है कि कितने दूर जाएगा। दस से ग्यारह आईवी के बीच में जो है ढाई सौ तीन सौ पॉइंट पे जाकर स्टॉप लॉस हिट हो जाता है। ठीक है, तो इसलिए हमने जो है इस जगह पर स्टॉप लॉस जो है लगभग एक ठीक ठाक दूरी पे रखा, मैं कहूँगा। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे मैंने ट्रेड को डिप्लॉय किया, ट्रेड जो मार्केट ने जैसे ट्रेड डिप्लॉय किया, मार्केट ने मुझे दो मौके दिए। ठीक है, क्योंकि एज ए आईवी डिक्रीज भी हो रहा था, मार्केट यहाँ से थोड़ा नीचे आया, नीचे आने के बाद जैसे थोड़ा ऊपर जाने लगा ना, तो एज आईवी डिक्रीज की वजह से, थीटा डीके की वजह से जो है एक पहला जो मेरा पोजीशन था उसमें प्रॉफिट हो गया। फिर सेकंड पोजीशन मैंने जैसे यहाँ पे ऐड किया, थोड़ा बहुत ऊपर जाने के बाद मार्केट दूसरे दिन मार्केट सही जा रहा था। जैसे मैं सेकंड पोजीशन यहाँ पे ऐड किया, ऊपर गया, नेक्स्ट डे जो है प्रीमियम डीके की वजह से ये स्टॉप लॉस दूसरे दिन जैसे गैप डाउन खुला, एक अच्छा खासा गैप डाउन खुला, क्योंकि कोई एज ए बैंक का शायद कोई न्यूज़ था या कोई जो आई थिंक कोई बैंक का न्यूज़ था, मुझे याद नहीं है। तो यहाँ पे जैसे गैप डाउन खुला तो सीधा जाकर हमारा स्टॉप लॉस पे हिट हुआ। स्टॉप लॉस से थोड़ा सा स्टॉप लॉस पे हिट हुआ, अकॉर्डिंग एकदम स्टॉप लॉस पे हिट हुआ जाके। मार्केट गैप डाउन खुला, एकदम से जो है ट्वेंटी थाउजेंड का जो है मेरा अलर्ट आ गया, मतलब जो भी मेरा स्टॉप लॉस है मैंने एग्जिट किया। जैसे एग्जिट किया उसमें लगभग एक वन थाउजेंड के आसपास जो स्लिपेजेस आए, मतलब लगभग स्लिपेजेस भी नहीं कहूँगा, वैसे सात सौ रुपये चार्जेस लगे थे। ठीक है, तो तीन सौ रुपये के आसपास स्लिपेजेस आए थे, तो टोटल जो है हज़ार रुपये का, मतलब ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास लॉस हुआ। और वहाँ पे हमने बुक किया, लेकिन भाई जैसे ही बुक किया उसके बाद मार्केट ऊपर चला गया। मैं बोला ठीक है भाई, अगर देखो स्टॉप लॉस है स्टॉप लॉस, ठीक है, चाहे उसके बाद मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। जो स्टॉप लॉस आ गया तो मैं हमने जो है इसको सीधा एग्जिट कर दिया। ठीक है, आप कई बार देखोगे कि भैया तो आप आपको लगा होगा लगा होगा कि भैया स्टॉप लॉस नहीं लेते तो आप प्रॉफिट में आ जाते। तो भैया ऐसे मैं कई जगह आपको दिखा चुका हूँ पिछले, जहाँ पे ऐसे स्टॉप लॉस लगने के बाद कहीं बड़े से बड़ा मोमेंटम आया था, मतलब डाउन साइड में, जिस साइड डाउन साइड मतलब जिस साइड में मेरा स्टॉप लॉस था उस साइड में, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों से आप बता नहीं सकते कि इस जगह से जो है मार्केट ऊपर जाएगा या मार्केट नीचे जाएगा। कई बड़े लॉसेस से मैंने बचाए स्टॉप लॉस, आप देखोगे कई बड़े बड़े लॉसेस से जो है बचाया बहुत सारे, ठीक है। ऐसे एक दो बार आपका सही हो जाएगा कि मार्केट आपका जो स्टॉप लॉस लिया फिर ऊपर भाग गया, ऐसा एक दो बार होगा, लेकिन ज़्यादातर टाइम आपका जो है बड़े लॉसेस देके जाएगा। तो इसलिए जो है स्टॉप स्टॉप लॉस पे जो है डटे रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, भले उसके बाद मार्केट ऊपर जाए नीचे जाए कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। स्टॉप लॉस आ गया ले लो, बाहर हो जाओ, काम खत्म, और कुछ मत सोचो।
सब कुछ बंद कर दो, सेटअप बंद कर दो, जब नेक्स्ट आपका मतलब दूसरे ट्रेड का टाइम आएगा तब आप लेना, ठीक है। तो यही होता है जो एक्चुअल Risk management, जो साइकोलॉजी मेन जो प्रॉब्लम हमें होता है ये यही पे होता है कि हमने स्टॉप लॉस ले लिया, उसके बाद हम कन्फ्यूजन में होते हैं कि मैं एग्जिट करूँ या रुक जाऊँ, कि क्या पता यहाँ से जो एक सपोर्ट एरिया है यहाँ से घूम जाए। ऐसा कभी नहीं सोचना है। भले ही ठीक है, भले ही आप जो है एक दो बार आप बच जाओगे, लेकिन ज़्यादातर टाइम आप फंस जाओगे। मेन प्रॉब्लम ट्रेडिंग में यही आता है। इस चीज़ को अगर आपने सुधार लिया, एक बार आप स्टॉप लॉस लेना सीख गए, मतलब इसी जगह पे मैं स्टॉप लॉस लूँगा, ठीक है, इतना लॉस इसके बाद मैं नहीं ट्रेड करूँगा। ओवर ट्रेडिंग अगर आपने, उसके बाद भी लोग ट्रेड करते हैं, मेनली प्रॉब्लम जो होता है मैं इस लॉस को कवर कर लूँ, ठीक है, ऐसा भी नहीं करना है। लॉस हो गया, इतना मेरा Risk management था, लॉस हो गया, बस काम खत्म, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान रखना आप चीज़ है ये सबसे ज़्यादा आप कोई भी स्ट्रैटेजी सीखो ना सीखो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपने एज ए Risk management सीख गए एक बार ट्रेडिंग में, आप कितना भी ख़राब ट्रेडर हो आप सर्वाइव कर जाओगे, आराम से प्रॉफिट लेके निकल जाओगे साल के अंत में। ये बातें हमेशा आप ध्यान रखिए। तो हम अपने जो है हमारे जो है पोजीशन है उसको एक बार थोड़ा सा नोट गौर करेंगे, हमारे हमने जो है क्या क्या पोजीशन लिया था। तो सबसे पहला जो हमारा पोजीशन था उसको हमने लिया था लगभग चौबीस हज़ार आठ सौ का पी हमने शॉर्ट किया था, क्योंकि एज ऊपर कॉल साइड में ट्रेड है तो पी हमने शॉर्ट किया था और उसको हेज किया था चौबीस हज़ार सात सौ का हमने इसमें हेज किया था। लगभग ग्यारह पॉइंट उनतीस रुपये के आसपास प्रीमियम हमें मिल रहा था और एट पॉइंट थर्टी फोर के आसपास जो है हमें हेज का प्रीमियम मिल रहा था, ठीक है। तो दोनों हमने एग्जीक्यूट किया, उसके बाद जो है प्रीमियम डीके हुआ, थोड़ा बहुत टाइम डीके हुआ, आईवी भी थोड़ा बहुत जो आईवी है इंप्लाइड वॉलेटिलिटी है इसने भी सपोर्ट किया, तो पहला पोजीशन जो हमारा सही चला गया, ठीक है। इसको हमने जो है बुक किया इस ट्रेड को, लगभग तीन हज़ार पाँच सौ पचहत्तर के आसपास जो है प्रॉफिट हुआ। उसके बाद जो है दूसरा हमने पोजीशन को रोल अप किया, जैसे हमने इसको रोल अप किया लगभग बारह पॉइंट एट्टी सिक्स के आसपास जो हमें प्रीमियम मिल रहा था, इसको जो हमने रोल अप कितना किया, चौबीस हज़ार नौ सौ पचास का पी हमने यहाँ पे रोल अप किया, लगभग डेढ़ सौ पॉइंट के आसपास जो हमने रोल अप कर दिया। और इसको जो हमने हेज किया था लगभग चौबीस हज़ार आठ सौ पचास का पी से हमने इसको हेज किया था, ठीक है। इसमें जो है लगभग six point ninety seven rupees के आसपास जो प्रीमियम मिल रहा था, क्वांटिटी यहाँ पे आपको दिख रहा होगा तीन हज़ार क्वांटिटी के आसपास जो है हमने यहाँ पे लिया था, ठीक है। और इस ट्रेड को जैसे हमने मतलब इस पोजीशन को हमने जैसे डिप्लॉय किया, दूसरे दिन गैप डाउन ओपन होता है और लगभग चौबीस हज़ार तीन सौ अठहत्तर रुपये के आसपास जो है लॉस जाता है, ठीक है। और मतलब ये गैप डाउन की वजह से हुआ था, हमने पोजीशन को सीधा क्लोज किया, सिस्टम बंद किया, काम खत्म। बिल्कुल देखो नौ इक्कीस पे जो है हो गया था, ठीक है। नौ इक्कीस भी नहीं है, नौ पंद्रह, नौ पंद्रह से सोलह के बीच में हो गया था, स्क्रीनशॉट में थोड़ा लेट लिया था, ठीक है। तो ये था इस हफ्ते का ट्रेड, ठीक है। इसको जो है हम एक्सेल शीट पे, हमारा जो एक्सेल शीट है थर्टी सिक्स वीक का, इसको हम लिख देते हैं minus twenty one thousand आई थिंक ओके हाँ माइनस ट्वेंटी वन थाउजेंड हाँ टू हंड्रेड रुपीज़ के आसपास जो है हमारा लॉस यहाँ पे हुआ था। और इसको हमने परफॉर्मेंस कर्व पे आप देख सकते हो, लगभग अभी जो हमारा यहाँ पे अगर देखोगे ये जो हमारा लॉस चल रहा है, सॉरी अभी जो हम प्रॉफिट में है लगभग five lakh ninety nine thousand nine thirty six rupees के आसपास जो है हम जो है इतना प्रॉफिट चल रहा है लगभग। और यहाँ पे परफॉर्मेंस कर्व आप देख सकते हो, लगभग एक डिप दो डिप आया था, उसके बाद दोबारा जो है ऊपर की साइड में जाने लगा, ठीक है। तो ये था इस हफ्ते का ट्रेड। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिला होगा मेरे लाइव ट्रेडिंग के एक्सपीरियंस से। और वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कमेंट और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।